दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है कि भारतीय बैंक समय समय पर अपने नियमों में बदलाव करती रहती है। इस बीच Bank of Baroda ने भी कुछ नियमों में बदलाव किया है, जिसमें आप अगर बैंकों में पैसा जमा करते हैं तब भी आपके पैसे काट लिए जाएंगे। तो ये नियम क्या है आपको आज की इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। साथ ही आपको ये भी बता दें, जल्द ही अन्य सारी बैंकें भी इस नियमों को लागू करने जा रही हैं। तो चलिए विस्तार से आपको पूरी जानकारी दे देते हैं। तो जैसे ही आप गूगल पर आएंगे और सर्च करेंगे bank new rule, तो आपको ये टाइटल पढ़ने को मिल जाएगा, जिसमें लिखा हुआ है बैंकों में पैसा जमा करवाने पर भी लगेगा चार्ज, Bank of Baroda ने बदला है नियम, ये बैंक भी जल्द कर सकते हैं ऐलान। तो आपको बता दें इसमें नियम क्या बदले हुए हैं। कोरोना वायरस संकट के बीच आम जनता को एक और झटका लगा है। दरअसल आने वाले समय में बैंकों से पैसे निकालने के साथ ही साथ जमा करने पर भी चार्ज लगने वाला है। इसकी शुरुआत Bank of Baroda से होने जा रही है। देश के अंतर्राष्ट्रीय बैंक ने चालू खाते, कैश क्रेडिट लिमिट और ओवरड्राफ्ट खाते से पैसा जमा और निकालने की सीमा तय कर दी है। इसके बाद यह बैंकिंग सेवाएं मुफ्त नहीं रहेंगी। आपको इसके आगे पढ़कर बता देते हैं। मिली जानकारी के मुताबिक Bank of Baroda नवंबर महीने से तय सीमा से ज़्यादा बैंकिंग करने पर अपने ग्राहकों से अलग शुल्क वसूलेगी। बताया जा रहा है कि Bank of Baroda के बाद PNB, Axis bank, Bank of India और सेंट्रल बैंक भी इस तरह के चार्ज शुरुआत करने जा रही है। हालांकि अभी तक इन बैंकों ने इस पर कुछ नहीं कहा है। All India bank officer association के संयुक्त सचिव डीएन त्रिवेदी ने हाल ही में इस बात की जानकारी दी है। उन्होंने कहा है कि Bank of Baroda ने चालू खाता, कैश क्रेडिट लिमिट और ओवरड्राफ्ट अकाउंट से जमा निकासी के लिए अलग बचत खाते से जमा निकासी के अलग अलग शुल्क तय किए हैं। दोस्तों, आपको बता दें इस रिपोर्ट के मुताबिक Bank of Baroda ने चालू खाते, कैश क्रेडिट लिमिट और ओवरड्राफ्ट अकाउंट से जमा निकासी के अलग और बचत खाते से जमा निकासी के अलग अलग शुल्क निर्धारित किए हैं, जो इस प्रकार है। आपको बता दें लोन अकाउंट महीने में तीन बार अगर आप पैसा निकालते हैं तो वो फ्री है। उसके बाद हर ट्रांजैक्शन पर जब भी आप पैसा निकालेंगे उस पर डेढ़ सौ रुपये का चार्ज लगेगा। बात करें सेविंग अकाउंट की, अगर आप महीने में तीन बार पैसा जमा करते हैं तो उस पर कोई भी शुल्क नहीं लगेगा, लेकिन अगर उसके बाद आप जमा करते हैं तो हर बार चालीस रुपए आपके ट्रांजैक्शन से काट लिए जाएंगे। वहीं बात करें महीने में तीन बार अगर आप पैसा निकालते हैं तो कोई शुल्क नहीं लगेगा और उसके बाद आपको सौ रुपये देना होगा। और वहीं बात करें सीसी चालू व ओवरड्राफ्ट अकाउंट की, तो अगर आप महीने में तीन बार पैसा निकालते हैं तो कोई भी शुल्क नहीं लगेगा, लेकिन उसके बाद अगर आप पैसा निकालते हैं इसमें से तो आपको डेढ़ सौ रुपये का शुल्क देना होगा। और वहीं बात करें प्रतिदिन एक लाख रुपए से अधिक जमा करने पर तो एक हजार रुपये पर एक रुपये का शुल्क आपका लगेगा। उल्लेखनीय है कि Bank of Baroda ने वरिष्ठ नागरिकों और बैंक कर्मचारियों को भी शुल्क से कोई राहत नहीं दी गई है, जबकि जनधन खाता धारकों को थोड़ी राहत दी गई है। ऐसे खातों में पैसा जमा करने की कोई चार्ज नहीं लगेगा।
हालांकि निकालने पर उन्हें सौ रुपये देना पड़ेगा। तो इस प्रकार से Bank of Baroda ने पूरा नियम बदल दिया है। अब आपको पैसा जमा करने पर और पैसा निकालने पर दोनों में भी पैसा देना पड़ेगा, आपके अकाउंट से पैसे काटे जाएंगे। दोस्तों आपको बता दें कुछ इस प्रकार से आपके अकाउंट से पैसे काटे जाएंगे, चाहे आप जमा कर रहे हो या फिर निकाल रहे हो। लेकिन इस पर भी कुछ नियम लगा दिए गए हैं। तीन बार तक जमा करने पर कोई भी चार्ज नहीं लगेगा और ना कि तीन बार निकालने पर भी कोई चार्ज नहीं लगेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में नई जानकारी के साथ, नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर जानकारी पसंद आती है तो वीडियो को भी लाइक कीजिएगा।